तो इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा बॉलिवुड फिल्म ब्लैक मिल के अपडेट्स ये वो ब्लैक मिल है जो आई थी 2018 में मतब हाल ही में रिलीस हुई थी तो ब्लैक मिल जो रिलीस हुई 6 एपराल 2018 को फिल्म को पांच में से 3.5 चार्स की रेटिंग दी गई थी और ये एक बॉलिवुड ड्रामा फिल्म है जिसको अभिने दियो ने डायरेट किया था प्रडूस किया था भूशन कुमार कृशन कुमार अभिने दियो और अपूर्बसेन गुपता ने इसके राइटर की बात करे तो राइटर है परवीन शेक डायलोग लिखे थे इसके प्रधुमन सिंग ने आ जाते हैं कास्ट पर तो इसमें इरफान खान, किर्थी कुलहारी, दिव्यादत्ता, अरुनोदे सिंग, ओमी वैदिय, लीट रोल में और सपोर्टिंग रोल में नसरा आये थे बजेट था इसका 20 करोड रूपीज का कलेक्शन के बात करें तो डे वन पर इंडिया में 2 करोड, 81 लाग की ओपनिंग कलेक्शन की थी, फर्स्ट वीक में 16 करोड, 92 लाग के कलेक्शन की थी, और फिल्म का जो इंडिया का लाइफटाइम नेट कलेक्शन था, 20 करोड, 35 रुपीज कर रहा था इंडिया से बाहर यानि ओवर्सीज मार्किट टू करोट सेवन्टी टू लैक के कलेक्शन हुई थी और फिल्म का जो वर्ल बाई टोटल ग्रॉस कलेक्शन था 28 करोट 81 लैक रुपीज कर रहा था अब रही बात वाइट डिक्ट यानि हीट और फ्लॉप की तो आपको मतारी कि ब्लैक मेल बॉक्स ऑफिस पर एवरेज साबित हुई थी वैसे मैंने ये फिल्म नहीं देखी लेकिन जब मैं इसका ट्रेलर देखा था तो मुझे इसका ट्रे दिल, गुरु रंधावा, पावनी पांडे और अमित त्रिवेदी तो चलिए दोस्तों इसी के साथ इस वीडियो में फिल्हाल इतना ही मैं हुझा दिन आप सब का दोस्त और मेरे इस चैनल बॉली यूस का होस्ट मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके आप सभी बन जाए मेरे दोस्त अब आप सबसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में तब तक के लिए जै हिंद